Hello guys, welcome back my YouTube channel. हमारी यूट्यूब चैनल में आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। प्रेम से बोलिए जितवाहन भगवान की जय, सभी माताओं की जय। तो आज जो जो माता जितवाहन का व्रत रखी है उनको कोटि कोटि प्रणाम है हमारी तरफ से। और सभी की जितवाहन भगवान से विनती है सभी की संतानों की लंबी आयु दे, माँ बाप के सामने अपने औलाद को कुछ भी ना हो। तो इसी के साथ आज मैं जितवाहन व्रत किसके नाम पर होता है वो मैं आपको कहानी सुनाऊंगी। तो जितवाहन नाम का एक गंधर्व राजकुमार थे जो बेहद उदार और परोपकार इंसान थे। वो अपनी पिता की राजपाट को छोड़, उनके पिता ने राजपाट को छोड़ दिया और वन को चले गए। और वो जो कुछ दिन बाद उनको राजा बना दिया गया जितवाहन भगवान को। लेकिन उनका उदार दिल था, उनका उसमें मन नहीं लगा। तो उन्होंने क्या किया ना, जो राजपाट जो उनका जो था उसे छोड़कर उन्होंने अपने पिता के पास जाने का निश्चय कर लिया और उन्होंने अपने पिता के पास चल दिए। और वहाँ पर उन्हें एक राजकुमारी के साथ उनका विवाह भी कर दिया जाता है, जिस कन्या का नाम थी मालावती नामक कन्या से उनका विवाह हुआ था। एक रोज़ ना जो हमारे जितवाहन भगवान थे वो सुबह सुबह वन की तरफ टहलने गए। वहाँ पर उन्हें एक वृद्धा नागवंशज एक महिला मिली जो कि काफ़ी डरी सहमी और रो रही थी। उन पर उनकी नज़र पड़ी। उन्होंने उनसे रोने का कारण पूछा तो उन्होंने बताया कि हमारे पक्षीराज गरुड़ जो है वो नागों से वचन लिया है कि मैं आपको रोज़ एक आहार ला के दूंगा। उस हिसाब से आज मेरा बेटे का भांजा जिसका नाम शंखचूड़ है वह परीक्षराज गरुड़ का निवाला बनने वाला है। इसीलिए वो महिला काफ़ी रो रही थी। लेकिन जितवाहन भगवान काफ़ी दयावान थे। उन्होंने कहा कि आज आपकी बेटा को नहीं खाया जाएगा, उसके बदले वहाँ पर मैं जाऊँगी। ऐसा कहकर उन्होंने जितवाहन भगवान ने तय किया कि आज गरुड़ के पास मैं पहुँचूँगी। तो जितवाहन भगवान ने क्या किए, वहाँ से उस महिला की बात सुन के उन्हें अस्तावना दे के वहाँ से चले और एक लाल कपड़े में ढक के और वहाँ पे वो लेट गए। तभी वहाँ पे गरुड़ आते और उन्हें दबोच लिया और वो उड़ गए। बीच में उन्होंने देखा कि जितवाहन से ना तो करा रहे हैं ना तो रो रहे हैं। तभी उन्हें आश्चर्य हुआ और तब उन्होंने एक शिखर पर रुके और जितवाहन को से सारी मतलब उनसे पूछे अब सारी घटनाएं। तो उन्होंने सारी घटनाएं जब बताई तो गरुड़ देव जितवाहन की मतलब पर दया आया और साहस और की भाव मतलब उनकी साहस और उनकी मतलब हिम्मत देख के उन्होंने निश्चय किया कि उन्होंने पहले तो उन्होंने उनको जीवन दान दे दिया और उन्होंने निश्चय किया कि आज से मैं किसी नाग को अपना ग्रास नहीं बनाऊंगा। इस प्रकार जितवाहन के कारण नागों वंशों की रक्षा हुई। इसके बाद से आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को जितवाहन की पूजा की जाती है, जो कि जितिया व्रत के नाम से जाना जाता है और वो भी निर्जला व्रत रखा जाता है। जो भी हमारी माताएं होती है वो 24 घंटे कभी कभी तो 40 घंटे की भी निर्जला व्रत हो जाती हैं। तो वो व्रत रखती हैं अपने पुत्र की लंबी आयु के लिए और जितवाहन भगवान से वो भी कामना करती हैं जो जैसे आप उस वृद्ध महिला की बेटे का जान बचाए, उनके ऊपर विपत्ति वो अपने आप अपने ऊपर ले लिए, उसी तरह हमारे संसार के जितने भी बच्चे हैं, बालक बालिका जो भी हैं, उनकी आप रक्षा करें और उनका जो भी दुख हो वो आप अपने ऊपर लेके हमारी रक्षा करें, हमारे संतान की रक्षा करें। तो मैं भी जितवाहन भगवान से यही कामना करती हूँ कि हमारे भी संतान की रक्षा।